इस क्वेश्चन में हम देखेंगे कि हम करंट की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं with the help of nodal analysis. सबसे पहले देखो यहाँ पे हमारे पास current source है और उसके साथ पैरेलल में रेजिस्टेंस है, तो उसे वोल्टेज सोर्स में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, बट उसके लिए तुम्हें पहले कन्वर्जन आनी चाहिए। कन्वर्जन कैसे होती है? current source के साथ अगर पैरेलल में रेजिस्टेंस है तो उसको हम वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब देखो तुम्हारे पास मैं एक तरीका बताती हूँ तुम्हें याद करने का कि ये current source क्या है, तुम्हारा दुश्मन, और रजिस्टर क्या है, उसका बॉडीगार्ड। अगर तुम्हारा दुश्मन का बॉडीगार्ड तुमसे दूर, उससे दूर बैठा हुआ है तो उसको तुम वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर तुम्हारे दुश्मन का बॉडीगार्ड उसके साथ ही बैठा हुआ है, मतलब अगर current source का रजिस्टर उसके बिल्कुल साथ बैठा हुआ है तो उस केस में तुम उससे कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो तुम्हें इसे वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करना है। जो रजिस्टर यहाँ पे पैरेलल में कनेक्ट है वही सेम रजिस्टर यहाँ पे सीरीज में कनेक्ट हो जाएगा। अब बच्चा क्या, वोल्टेज की वैल्यू, वोल्टेज का फॉर्मूला होता है according to Ohm's law I multiplied by R. इसमें करंट की वैल्यू गिवन है फाइव एम्पियर, रेजिस्टेंस है टेन ओम, तो इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास कितना आ गया, फिफ्टी वोल्ट। ये मैंने तुम्हें कन्वर्जन बताया है। अब हम क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन में हमें क्या बोला हुआ है कि इस क्वेश्चन में हमें करंट की वैल्यू निकालनी है with the help of nodal analysis. तो circuit रीड्रॉ होगा, current source के साथ पैरेलल में रेजिस्टेंस है तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट कर देते हैं। वोल्टेज सोर्स के साथ हमारा सीरीज में रेजिस्टेंस कनेक्ट हो जाएगा, सेम रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे कितना रेजिस्टेंस कनेक्ट था पैरेलल में, फाइव ओम, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास फाइव ओम। अब वोल्टेज की वैल्यू क्या आती है, आई इंटू आर, तो कितना हो गया यहाँ पे फोर इंटू फाइव ट्वेंटी। ये हमारे पास टेन ओम एज इट इज़ रहेगा क्योंकि टेन ओम को हमने छेड़ा नहीं है। अगेन टू एम्पियर भी हमारे पास एज इट इज़ रहेगा, उसको भी हमने छेड़ा नहीं है। टेन ओम भी एज इट इज़ रहेगा, ये वाला टेन ओम भी एज इट इज़ रहेगा। अब अगेन तुम देख सकते हो कि ये फाइव एम्पियर और ये वाला फाइव एम्पियर किस में कनेक्टेड है, पैरेलल में कनेक्ट है, तो इसको हम अगेन वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट करेंगे तो वोल्टेज सोर्स आ जाएगा और उसके साथ सीरीज में रेजिस्टेंस आ जाएगा। रेजिस्टेंस कितना कनेक्टेड है यहाँ पे पैरेलल में, फाइव ओम, तो यहाँ पे सीरीज में फाइव ओम बन जाएगा। और वोल्टेज की वैल्यू अगेन फाइव इंटू फाइव, तो हमारे पास कितनी आ गई, ट्वेंटी फाइव आ गई। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वोल्ट आ गई और इसके बाद यहाँ पे हमारे पास ट्वेंटी वोल्ट आ गई। अब तुम देख सकते हो कि इस डायग्राम में हमारे पास कितने नोड हैं। ये नोड है, नोड वो होती है जहाँ पे हमारे पास दो से ज़्यादा वायर कनेक्ट है, एक दो तीन, तीन वायर कनेक्ट है। ये भी हमारे पास क्या है, एक नोड है जहाँ पे हमारे पास तीन वायर कनेक्ट है। अब देखो करंट कैसे फ्लो रहा है, फाइव ओम में आई वन था तो मैंने यहाँ पे ये भी आई वन ले लिया, टेन ओम में आई टू था तो ये भी आई टू ले लिया, टेन ओम में आई थ्री था तो आई थ्री ले लिया और फाइव ओम में आई फोर था तो आई फोर ले लिया। हमें सेम वैल्यू रखनी है, सेम सेम मैंने डायरेक्शन लिया बिकॉज हमें आई वन, आई टू और आई थ्री की क्या निकालनी है, वैल्यू निकालनी है। अब मैं इस डायग्राम को सॉल्व करूँगी। इस डायग्राम को मैं कॉपी पेस्ट कर रही हूँ। कॉपी पेस्ट करके तुम इसमें नोडल एनालिसिस के थ्रू क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। अब वो देखो कैसे सॉल्व कर सकते हो कि इसमें हमारे पास क्या है, नोड है, तो apply Kirchhoff current law that is KCL at node A.
नोड ए पे तुम सोचो कि नोड ए तुम्हारा क्या है, कॉलेज है, ठीक है। कॉलेज के अंदर तुम्हारी कौन सी करंट जा रही है, तो कॉलेज के अंदर तुम देख सकते हो कि यहाँ पे तुम्हारे पास टू एम्पियर वाली करंट जा रही है, सॉरी टू एम्पियर है, तो टू एम्पियर वाली करंट इनकमिंग हो गई। और कॉलेज के बाहर कौन सी करंट जा रही है, आई वन जा रही है और आई टू जा रही है, तो ये तुम्हारे पास क्या हो गई, आउटगोइंग करंट हो गई। तो करंट है तो हमें करंट की फॉर्म में लेना है, उसे वी बाई आर के फॉर्म में कन्वर्ट नहीं करना। अब आई वन देखो, ये तुम्हारा यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, ग्राउंड कर देते हैं। ग्राउंड पे पोटेंशियल मान लो जीरो होता है और जीरो जैसे मैं मैंने ये मान लिया कि ये क्या है, तुम्हारा घर है। अब तुम देखो तुम्हारी जो आई वन है वो कैसे जा रही है, कॉलेज से कहाँ पे जा रही है, घर पे जा रही है। तो कॉलेज पे पोटेंशियल कितना है, वी ए है, और घर पे पोटेंशियल कितना है, जीरो है। तो कैसे जाएगा, कॉलेज से घर, मतलब वी ए से जीरो जा रही है, तो V A minus zero, battery आ रही है रास्ते में, तो बैटरी का कौन सा साइन लेते हैं, second sign divided by resistance. Similarly हम आई टू की वैल्यू देखेंगे तो आई टू जो करंट है वो आई टू सोचो तुम हो, तुम कैसे जा रहे हो, कॉलेज से घर जा रहे हो, तो अगेन वी ए से जीरो जा रहे हो, तो जहाँ से जा रहे हो वहाँ पे पॉजिटिव और जहाँ पे जा रहे हो वहाँ पे नेगेटिव। जहाँ से निकल रहे हो वो लोग खुश हो गए, जहाँ पे जा रहे हो वो लोग दुखी हो गए। डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस कितना है, टेन ओम है। सिमिलरली हम अप्लाई कर सकते हैं नोड बी पे, apply K C L at node B. अब नोड बी तुम्हारा सपोज क्या है, तुम्हारा शॉपिंग मॉल है, तो तुम देखो यार कि तुम्हारा नोड बी क्या है, कैंटीन है, कैंटीन मान लेते हैं। तो, तो, तो कैंटीन के बाहर कौन सी करंट जा रही है, आई थ्री भी कैंटीन के बाहर जा रहा है, आई फोर भी कैंटीन के बाहर जा रहा है और टू एम्पियर भी कैंटीन के बाहर ही जा रहा है। तो सारी क्या हो जाएंगी, आउटगोइंग करंट। तो इनकमिंग करंट क्या है, जीरो, तो zero is equal to two plus I three plus I four, two as it is रहेगा। आई थ्री तुम्हारा कैसे जा रहा है, कैंटीन से घर जा रहा है, तो क्या हो जाएगा, V B minus zero divided by ten. I four कैसे जा रहा है, अगेन ये भी कैंटीन से घर जा रहा है, तो वी बी बैटरी का सेकंड साइन लेना है, minus twenty five minus zero divided by resistance कितना है यहाँ पे, फाइव ओम है। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, वी ए की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वोल्ट और वी बी की वैल्यू आ जाएगी टेन वोल्ट। अब इसमें हमें किसकी वैल्यू निकालनी थी, हमें तो नहीं पूछा हुआ था कि, कि वोल्टेज निकालो, हमें I one, I two, I three और आई फोर की वैल्यू निकालनी थी। तो अगर हम यहाँ पे आई वन की वैल्यू पुट करेंगे, वी ए की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास आई वन की वैल्यू आ जाएगी, वी ए की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो आई टू की वैल्यू आ जाएगी। इसको सॉल्व करके तुम्हारे पास आई वन की वैल्यू आएगी जीरो एम्पियर, आई टू की वैल्यू आएगी टू एम्पियर, आई थ्री की वैल्यू आएगी वन एम्पियर और आई फोर की वैल्यू आएगी माइनस वन एम्पियर। कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो।